संजू सामसन की एक इनिंग और दो सूपस्टार बलेवाजों पर T20 फॉर्मेट में अपनी जिगे बचाने को लेकर के खतरा मन रहाते हुए साफ तोर पर दिख रहा है यानि कि एक पारी से संजू सामसन ने यह तै कर दिया है कि दो बलेवाजों को और बेहतर करनी की सरूरत है या फिर हो सकता है कि चेयन करता उन दोनों खिलारियों को मौका ही न दे क्योंकि यह समय T20 फॉर्मेट में आपको जो भी माचस खेलने हैं उसके जस्ट बाद आपको टेस्ट माचस भी खेलने हैं लेकिन इतना तै है कि भी अब चेयन करताओं को यह तै करना पड़ेगा कि T20 फॉर्मेट में यह मेरा विकेट कीपर है या बलेवाज है सलामी बलेवाज है टेस्ट माचस में यह खेलेगा और ओडियाए फॉर्मेट में यह खेलेगा टेस्ट माचस में उम्दा प्रदर्शन उनके आसपास कोई नहीं है इसमें कोई डाउट नहीं है इसके लाबा आपके शुबमन गिल्ने ओडियाए फॉर्मेट में बहुत अच्छी क्रिकेट खेली है इसमें कोई शक नहीं है लेकिन आप दा सेम टाइम टी ट्वेंटी फॉर्मेट में रिशप पंथ के परफॉर्मेंस को लेकर के कई बार चर्चाएं हुई है रिशप पंथ ने उस तरीके से जलवा नहीं बिखे रहा है लेकिन आज जो संजू सैमसन ने स्कोर किया जस तरीके से 40 गेंदों पर शतक लगाया है संजू सैमसन ने उससे उनोंने एक चीज तो क्लेर कर दिया है चेर करतां को कि विकेट कीपर के रेस में वो भी किसी से कम नहीं है और संजू ओपन करते वे उन्होंने शतक लगाया है यानि कि दो खिलाडियों पर दबाओ बना दिया है और टीम इंडिया को बैलन्स करने के लिए संजू सैमसन का ये शतक बहुत शानदार है मैं बताता हूँ क्यों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजीगा वीडियो को भी लाइक कर दीजीगा कौन से शहर से आप इस वीडियो को देख रहे हैं आप हमें जरूर कॉमेंट करके बताएगा मैंने इसलिए का कि संजू का ये शतक ओपन करते वे बहुत महत्वपूर्ण था क्योंकि जब संजू सैमसन ओपन करेंगे अगर माली जी कि प्योर आपकी टी-20 की टीम खेल ली है जहांपर जैसवाल भी है और अगर संजू जैसवाल के साथ में ओपन करेंगे तो आपका विकेट कीपर ओपन कर रहा है यानि कि आपको मिडल ओर्डर में किसी अन्य खिलारी को लाने के जरूरत नहीं है मतलब अगर रिशब पन्त खेलते हैं मिडल ओर्डर में तो आपको एक सलामी बलेबास भी चाहिए होता है तो आप शुबमन गिल के साथ में ओपन कराते हो देरनापके चार नंबर पर या पाँच नंबर पर रिशब पन्त भी आते हैं लेकिन अगर आपका एक सलामी बलेबास ही विकेट कीपर हो जो संजू सैमसन कर रहे हैं और विस्पोटक बलेबास हो जो कि छे ओवर में बक्यां उधेर दे सामने वाली टीम का जैसा उन्होंने किया एक ओवर में पाँच छक्के टांगे हैं आज संजू सैमसन अगर यही इनिंग कोई और खेला होता तो इस समय धमा का मत जाता कि क्या बैटिंग क्या बैटिंग लेकिन संजू ने शांत रहे करके जो बैटिंग की है उन्होंने शुबमन गिल के उपर में बहुत ज़्यादा दबाव बना दिया है क्योंकि शुबमन गिल चालिस गेंदों पर शतक लगाएंगे यह बहुत कम चांसे हैं बहुत तगड़े बलेबास हैं लेकिन टी ट्वेंटी फॉर्मेट में जब हिटिंग की बात आती है तो संजू सैमसन किसी से कम नहीं है मेरे भाई दूसरी बात यह है कि शुबमन गिल ओपन करेंगे तो आपको एक एक्स्ट्रा वेकेट की पर तो लाना पड़ेगा टीम में प्लेइंग 11 में इसके लिए चाहे रिशप पंतो संजू सैमसन हो तो फिर किसी ना किसी ओल राउंडर को आपको निकालना पड़ेगा और इस समय जो गौतम गंबीर की सोच है वो मैक्सिमम ओल राउंडर को खिला रहे हैं चाहे वो रियान पराग हों चाहे वो आपके अभिशेक शर्मा हों चाहे वो आपके वाशिंग्टन सुन्दर हों चाहे हार्दिक पांडिया हो चार पांच तो प्लेइंग 11 में इस समय आपके आल राउंडर्स खेल रहे हैं तो वो आल राउंडर को हटा करके एक एक स्ट्रा विकेट कीपर रिशप्पन को खिलाएंगे या सलामी बलेबास शुबमन गिल को खिलाएंगे ये टैग करना पड़ेगा गौतम गंबीर को सुरी कुमार यादब को लेकिन ये भी बा मिका में जो काम आपके लिए रिशब पंद करते हैं वो काम आपके संजू सैमसन बलेबास के तौर पर विकेट कीपर के तौर पर कर रहे हैं तो मदिकरम में जब रिशब पंद खेलते हैं चार नंबर पांच नंबर तो वहाँ पर आपके लिए हार्दिक पांडिया पफॉर् आप संजू सैमसन इसी तारीके से साउथ आफरिका में रन कर देते हैं क्योंकि साउथ आफरिका में भी रिशब पंत नहीं जाएंगा खेलने के लिए तैह है और साउथ आफरिका में भी शुबमन गिल नहीं जाएंगे क्योंकि पांच तारीक को आपको न्यूजलेंड के खि तो आप उस्ट्रेलिया की तैयारी करेंगे जो टेस्ट मैचेस के खिलाडी है उनको अलग से लेकर के आप उस्ट्रेलिया पहले जाएंगे तो संजू सैमसन अगर साउट आफरिका में भी धमाकेदारपारी खेल देते हैं तो मैं आपको लिख करके दे रहा हूं दावे के और शुबमन गिल के लिए बहुत मुश्किल हो जाएगी टीटी में फिर शप्पंत बैक अफ विकेट कीपर के तौर पर होंगे संजू सैमसन सलामी बलेबास और विकेट कीपर की भूमिका में नजर आएंगे मुझे ऐसा लगता है माकी आप लोग का क्या कहना है इसके बा सुपस्टब